आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक और नए ब्लॉग में। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ यूनिक चीज़ें और कंपैरिजन करके दिखाएंगे कि जो मल्चिंग है आप लेबर से डलवाओ या फिर ट्रैक्टर से डलवाओ, इनमें कौन से में आपका फ़ायदा है और कौन से में नुकसान है। तो ये कंपैरिजन करके दिखाएंगे। वीडियो पूरा लंबा होगा लेकिन आपको जानकारी बिल्कुल तबीयत से और तगड़ी मिलने वाली है। इधर जो प्लॉट है अपना, इसमें क्या है कि सोयाबीन की वैरायटियाँ लगने वाली, पूरा पूरी वैरायटियाँ लगी हैं। कुछ एनआरसी की चार पाँच वेराइटियाँ हैं ट्रायल बेस पे और उसके बाद जेएस की दो तीन वेराइटियाँ हैं। तो इनके बारे में भी आपको अगला वीडियो बहुत जल्द मिल जाएगा। और वैसे इनका जो पुराना वीडियो है वो तो ऑलरेडी ब्लॉग वाले चैनल पर अपलोडेड है, तो आप उस पर जाकर देख सकते हैं पूरे वीडियोस। और ये जो मल्चिंग बिछाई थी अपन ने, अगर आप कंटिन्यू हमारे ब्लॉग को वॉच करते हैं तो इसमें आपको ये चीज़ें सारे दिख जाएंगी कि इनको अपन ने किस प्रकार से बिछवाया था, किस वजह से अपन ने लेबर से लगवाया और किस वजह से अपन ने ट्रैक्टर से डलवाया। तो ट्रैक्टर से डलवाने का एक मेन रीज़न रहता है कि लेबर कॉस्टिंग ज़्यादा आती है, लेबर का खर्चा बचाने के चक्कर में अपन ट्रैक्टर से डलवाते हैं। लेकिन ट्रैक्टर से डलवाने में आपके क्या क्या नुकसान है और क्या क्या फ़ायदे हैं, इनके बारे में बात करेंगे। देखिए, ट्रैक्टर से अगर आप डलवा रहे हो तो आपको जो कॉस्टिंग है सिर्फ दो हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से आती है। लेकिन उसमें क्या होता है कि एक तो अगर आपकी इस प्रकार की व्यवस्था है, इस प्रकार से पाइप डला हुआ है, अगर नीचे दबा हुआ नहीं है और साइड में जगह नहीं छूटी हुई है, तो इतनी जगह आपकी छूट जाती है मल्चिंग डालने से, क्योंकि ट्रैक्टर यहाँ से घूमता है और आपकी मशीन सिर्फ यहीं तक आ जाती है और यहाँ तक आपको एक अनुमानित तौर से इनको काटना पड़ता है। अगर थोड़ी सी कम ज़्यादा कट गई, दो फीट एक फीट कम ज़्यादा कट गई, कम कट गई तो घास होगा, अगर ज़्यादा कट गई तो बेकार जाएगी। मतलब एक बंडल हमारा तीन लाइनों में पूर रहा था, मतलब छः जगह अपन ने इसको कटिंग करा। अगर दो दो फीट या फिर एक एक फीट भी कटा तो छः फीट सात फीट मल्चिंग आपकी वैसे ही ख़राब हुई। मतलब इतनी जो जगह कवर आप वैसे ही कर देते, इतनी मल्चिंग आपकी वैसे ही ख़राब हुई सिर्फ एक बंडल में। अब एक बंडल में इतनी जगह ख़राब हुई तो अगर आपके चार या पाँच बंडल लग रहे हैं तो इसमें आप सोच सकते हैं कि एक लाइन की जो जगह है या फिर आधे लाइन की जो जगह है, अगर चार बंडल लग रहे हैं तो लगभग चालीस फीट की जगह आपकी वैसे ही आपकी जो मल्चिंग है वैसे ही ख़राब हो जाती है। अब इसके बाद आपको इसको सुधारना पड़ता है मैनुअल लेबर से, जिसको कि ये बेड पूरे गड़बड़ हो जाते हैं। कि पुराने वीडियो देखोगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि ट्रैक्टर को आगे पीछे लेने के लिए यहाँ पे पूरी जगह बन जाती है। तो एक तो इसको बेड को पूरा सुधारना पड़ता है, उसके लिए आपको दो लेबर लगते हैं। और इस प्रकार से अगर आपके कनेक्टर वगैरह लगे हुए हैं तो इनका कल्याण अलग से हो जाता है, ये फ्री में, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि आपको लेबर ले, लेना पड़ता है, मतलब दो हज़ार रुपये आपके काय के ट्रैक्टर वाले के, उसके बाद फिर छः सौ रुपये काय के लेबर के, क्योंकि एक एकड़ में मैनुअल अगर आप मल्चिंग सुधार रहे हो तो दो लेबर कंपलसरी लगना है, क्योंकि बेड को भी सुधारना है, उसके बाद मल्चिंग को भी डालना है, आपकी जो ड्रिप है उसको भी व्यवस्थित करनी है, इसलिए दो लेबर लग जाते हैं। और कहीं कहीं ये समस्या आती है कि बीच बीच में कहीं अगर मल्चिंग ठीक से दबती नहीं है तो उसको भी दबाना पड़ता है, इसलिए आपको दो लेबर कम से कम लग जाते हैं। छब्बीस सौ रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से लग जाता है। इसी के साथ में मैं आप सभी को एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो चीज़ मैंने प्रैक्टिकली ली है अपने प्लॉट में वो चीज़ें बता रहा हूँ। आप भी मेरे ऊपर विश्वास मत कीजिए, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, खैर आप मेरे ऊपर विश्वास मत कीजिए, लेकिन आप जब अपनी फील्ड में इसको अप्लाई करोगे तब आपको पता चलेगा कि ट्रैक्टर से कितना मल्चिंग लगती है और लेबर से कितना मल्चिंग लगती है और क्या क्या इसमें फ़ायदे हैं और क्या क्या बेनिफिट है। खैर मैं तो आपको बता ही रहा हूँ।
अगर आप अपने एक एकड़ में चार से पाँच बंडल डालते हैं तो आपको एक से दो बंडल एक्स्ट्रा लगेगा। अगर मैं कम से कम अगर एक बंडल की बात करूँ एक एकड़ में, तो एक एकड़ में आपको एक बंडल अगर लग रहा है तो आपको चार हज़ार, दो हज़ार रुपये लग रहे हैं। मतलब दो हज़ार रुपये आपका ट्रैक्टर खर्चा, उसके बाद फिर दो हज़ार बंडल का, चार हज़ार और छः सौ रुपये आपके ये। एक मोटा मोटा अनुमान अगर लगा लिया जाए तो पैंतालीस सौ रुपये कम से कम आपका खर्चा आ रहा है प्रति एकड़ के हिसाब से, अगर आप ट्रैक्टर से डलवा रहे हो तो। अब अगर लेबर की बात करें तो लेबर में मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि एक एकड़ में आपको अगर दस लेबर लग रहे हैं तो तीन सौ रुपये प्रति एक, तीन सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से आपको कितने लेबर लग गए, दस लेबर, और उसके बाद पंद्रह सौ रुपये वो हो गए, दस और पाँच, पाँच लेबर और, मतलब पंद्रह लेबर अगर आप लगवा रहे हो तो आपको कोई समस्या नहीं है। पंद्रह लेबर आप लगवा सकते हो आपके एक एकड़ में, जो कि आपके ट्रैक्टर का एक एकड़ में जितना कॉस्टिंग लगती है उसके बराबर है। अब इसमें फ़ायदा ये है कि अगर आप लेबर से लगवा रहे हो तो जब भी आप इस नाली से बीच में पानी छोड़ोगे तो इसी कंडीशन में क्या होगा कि जो ट्रैक्टर से दबी हुई है उसमें कुछ परसेंट ये मिट्टी रहती है और पन्नी सिर्फ यहीं तक का कवर करती है और बेड टूटने का एक झंझट अलग रहता है। तो जब आप पानी छोड़ोगे तो यहाँ से मिट्टी पूरी बह जाएगी और इसके ऊपर निकलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। लेकिन जब आप लेबर से लगवाते हो तो इसमें बेड पूरा कवर होता है आपका पूरा, और उसके साथ में यहाँ से अगर पानी चला भी जाए तो भी समस्या इसमें ये नहीं है कि आपकी मल्चिंग निकल जाएगी, क्योंकि इसके हर जो पॉइंट है जैसा स्टार्टिंग से दबी हुई मल्चिंग रहती है वैसी ही रहती है, क्योंकि यहाँ से अगर पानी निकल भी गया तो भी कोई समस्या नहीं, क्योंकि मिट्टी यहाँ पर दबी हुई है। इसके साथ में अगर आप होल वाली मल्चिंग लेना चाहते हो लेबर से तो आप बिल्कुल ना लें, क्योंकि होल वाली मल्चिंग को दबाने में क्या होता है कि इधर खींचना, फिर उसके बाद फिर इधर खींचना, उसमें क्या है थोड़ी सी समस्या आ सकती है, जो कि समस्या हमारे को इसमें आई। अगर आप होल देखोगे तो बिल्कुल ऐसे सांप के जैसे बिल्कुल सीधे सट हैं यहाँ से पूरे एंड वाले तक, एंड वाले छोर तक। और मैनुअल अगर आप होल करवाओगे तो उसमें आपके हिसाब से जहाँ आपको होल लेना है वहाँ आप होल ले सकते हो। और ये क्या है थोड़ी सी आपको पचास सौ रुपये सस्ती मिल जाएगी विदाउट होल वाली। खैर आपको उसमें लेबर लग जाएगा उतना, उससे ज़्यादा। और अगर बात करें लेबर की, तो लेबर में क्या हो रहा था कि हमारा जो एक बंडल है ये चार लाइन में गया और ट्रैक्टर से हमारा एक बंडल तीन लाइन में गया। तो अब ये कैसे गया ये तो हमको ही समझ में नहीं आ रहा है। अब देखिए चालीस फीट जगह तो आपका एक बंडल जो छूट जाती है जगह, आपकी तीन जगह चार जगह कटिंग करते हैं उसमें चालीस फीट मल्चिंग निकल जाती है। और उसके साथ में चार सौ फीट निकालना रहता है तो उसमें अगर आप एक बंडल को यहाँ से स्टार्ट करोगे, उसको पचास से साठ फीट उसको खोलोगे, उसके बाद अगर उसको खींचोगे तो वो दस फीट और उधर खींचा जाएगा और बिल्कुल आपकी जो मल्चिंग है बिल्कुल टाइट हो जाएगी, इस प्रकार से कड़क तरीके से रहेगी, टाइट रहेगी। इसमें अगर हवा भराएगी तो भी आपको पता नहीं चलेगा इसमें हवा भरा रही है नहीं भरा रही है, बिल्कुल टाइट रहेगी मल्चिंग। लेकिन अगर आप ट्रैक्टर से डलवा रहे हो तो उसमें थोड़ा सा ऐसा डर रहता है कि मल्चिंग हल्की है। तो ओवरऑल मैं आप सभी को यही कहना चाहूँगा कि जो मल्चिंग वाला प्लाट है इसमें आप अपने खेत में ट्रायल करके ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आपको पंद्रह लेबर लग रहे हैं मैनुअल डालने से तो आप बिल्कुल ना डरें। पंद्रह से सोलह लेबर अगर आपको मल्चिंग डालने के लिए लग रहे हैं तो आप बिल्कुल मैनुअल डलवा सकते हैं, लेबर से डलवा सकते हैं। आपकी कॉस्टिंग उतनी ही पड़ेगी जितनी की आपको ट्रैक्टर से पड़ रही है। और इसमें आपका एक झंझट बच जाएगा कि ये जो बेड है इनको फिर से बनाना, उसके साथ में कहीं से मल्चिंग निकल रही है, उसके बाद फिर आपकी जो ड्रिप है वो टूट रही है, तो ये झंझट से आप बिल्कुल मुफ्त हो जाओगे, फ्री हो जाओगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अपने प्लाट में अप्लाई करके ज़रूर देखना, थोड़े से प्लाट में ज़रूर देखना। बाकी क्या है कि जो छोटे किसान हैं उनको तो मैनुअल ही डलवाना चाहिए। उसका एक फ़ायदा और है कि बेड आपके टूटेंगे नहीं, बेड ज़्यादा से ज़्यादा कवर होगा। और क्या होता है कि बारिश में आपको बेड की हाइट ज़्यादा चाहिए, लेकिन बाकी जो मौसम है उसमें आपको बेड की चौड़ाई ज़्यादा चाहिए। तो आपको क्या है कि जो साढ़े चार फीट की मल्चिंग है ये पूरा बेड कवर करके रखती है अगर आप मैनुअल डलवाते हो तो। तो बाकी आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ठीक लगा हो तो बाकी किसानों में शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।